नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि विटाजाइन सिरप का उपयोग किन कंडीशन्स में किया जाता है। विटाजाइन सिरप को कैसे लेना चाहिए और विटाजाइन सिरप की वजह से क्या side effects हो सकते हैं और यह भी discuss करेंगे कि विटाजाइन सिरप को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन conditions में विटाजाइन सिरप को लेना recommended नहीं होता है विटाजाइन सिरप के अंदर synthetic digestive enzyme मौझूद होते हैं, digestive enzyme हमारे शरीर में भोजन को पचाने के लिए बहुत ही जरूरी होते हैं, हमारा शरीर भोजन को अच्छी तरह से पचाने के लिए amylage और lipage जैसे digestive enzyme उत्पन करता है, परन्तु जब किसी कारणवश हमारा शरीर परियाप मात्रा में digestive enzyme नहीं बना पाता है, तब Dr. Liquid syrup की forum में synthetic digestive enzyme लेने की सलाह दे सकता है, विटाजाइन सिरप शरीर के पाचन तंत्र को मजबूत बनाती है, और carbohydrate, fat और protein को शरीर में अच्छी तरह से पचाने में मदद करती है, इसके अलावा विटाजाइन सिरप भूख को भी बढ हाने में मदद करती है, और जिन व्यक्तियों को एक भरा भरा हुआ महसूस होता है, उन व्यक्तियों के लिए भी विटाजाइन सिरप बहुत ही फाइदेमन होती है, विटाजाइन सिरप का उपयोग पेंक्रियाज के रोगों में, कई प्रकार के पेट के रोगों में, पेट की सलाह दे सकते हैं क्योंकि विटाजाइन सिरप पाचन तंत्र को मजबूत बना कर पेट में गैस बनने की समस्य को कम करती हैं कुछ व्यक्ति पूछते हैं कि क्या विटाजाइन सिरप वजन को बढ़ाती है या नहीं देखिए विटाजाइन सिरप सीधे तौर पर वजन को न कर सकती है लेकिन विटाजाइन सिरप सीधे तौर पर वजन को नहीं बढ़ाती है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो खृपया वीडियो को लाइक करना न भूलें अब हम डिसकस करेंगे कि विटाजाइन सिरप को कैसे लेना रेकमेंडेद होता है विटाज दस मिली लीटर सिरप को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं और 18 वर्ष से कम उम्र के बच्चों को डॉक्टर विटाजाइन 5 मिली लीटर सिरप को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं विटाजाइन सिरप की खुराक उम्र शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तिओं में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको विटाजाइन सिरप को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए। और डॉक्टर की सलाह के बिना विटाजाइन सिरप को नहीं लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे कि विटाज विताजाएन शिरप की वजह से कोई side effects नहीं होते हैं। लेकिन कुछ percent व्यक्तियों में विताजाएन सिरप की वजह से कुछ सामाने side effects हो सक्ते हैं। जैसे उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना, तवचा पर रैशेस, दस्त और कब्स की समस्या हो सकती है। अब हम डिसकस करेंगे कि विटाजाइन सिरप को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। और किन कंडीशन्स में विटाजाइन सिरप को लेना रेकमेंडेड नहीं होता है। लिवर और किड़नी की कोई बीमारी होने पर विताजाइन सिरप की खुराख घटानी पड़ सकती है, इसलिए लिवर और किड़नी की कोई बीमारी होने पर इसके बारे में डॉक्टर को बताना चाहिए. अब हम जानेंगे कि क्या प्रेगनेंट महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं विटाजाइन सिरप को ले सकती है या नहीं प्रेगनेंट महिलाओं के लिए विटाजाइन सिरप का सेवन करना रेक में डेड नहीं है और स्तनपान करा रही महिलाओं को भी डॉक्टर विटाजाइन सिरप को लेने की सलाह तभी देते हैं, जब विटाजाइन सिरप का देना बहुत ही जरूरी हो, इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को विटाजाइन सिरप को लेने से पहले अगर आपको वीडियो पसंद आया, तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और अगर आपका विटाजाइन सिरफ से संबंधित कोई प्रश्न है, तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं.